जे हम Jkssb के previous year question की सीरीज़ कर रहे हैं, जिसमें हम railway engineering के पार्ट वन हमने ऑलरेडी डिस्कस किए थे। आज हम पार्ट टू कर रहे हैं डिस्कस क्वेश्चन नंबर सेवन से। तो चलिए question number seven, what will be the curve lead for a 1 in 8.5 turnout taking off from a straight busy track? इसका जो आंसर आएगा वो 28.49। वो कैसे आएगा? वो क्योंकि इसका फार्मूला जो है अगर आप डायरेक्ट याद रखना हो वो 22 जी एन होता है। अब हम पहले डिस्कस करेंगे ये टू जी गॉज डिस्टेंस होता है, एन जो होता है ये नंबर ऑफ क्रॉसिंग होता है। अब हम पहले डिस्कस करेंगे ये कर्व लीड क्या होता है, क्योंकि concept जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो कर्व लीड जो होता है, देखो ये distance between T and C, theoretical nose crossing and tangent point के बीच में जो डिस्टेंस नापा जाता है उसको हम कर्व लीड कहते हैं। अगर हमको स्विच लीड जानना हो तो वो डिस्टेंस क्या होता है, distance between tangent point T and the heel of switch, heel of switch तक जो डिस्टेंस होता है वो कितना होगा। और अगर हमको कर्व लीड की डिस्टेंस नापा जाता है वो डिस्टेंस बिटवीन क्या है, theoretical nose crossing and heel of the switch. देखो ये जो सी है ये फिर S S L plus L होता है। मैं दिखाऊंगा ये कैसे एस एल प्लस एल होता है। यहाँ पर देख लो आप, अगर हम इस इस डायरेक्शन में फेस करें, मतलब यहाँ से ट्रेन इस डायरेक्शन में जा रही है, ट्रेन इस डायरेक्शन में जा रही है, तो पहले हम इसको यहाँ पर जूम करेंगे। देखो अभी हमने बोला कि अगर अगर यहाँ से यहाँ तक की डायरेक्शन में हम जाएंगे, इस डायरेक्शन में हम जाएंगे, मतलब ट्रेन इस डायरेक्शन में मूव करेगी और यहाँ पर ये क्रॉसिंग है, तो इस पॉइंट को जो कहते हैं ये टेंजेंट पॉइंट, ये टो पॉइंट कहलाता है, टो पॉइंट, और ये हील पॉइंट कहलाता है, यहाँ से हील आएगा। और ये जहाँ पर है ये है, ये क्रॉसिंग लीड कहा जाता है। यहाँ पर जो हम पर ट्रेन क्रॉस करते हैं वो क्रॉसिंग लीड कहा जाता है। देखो यहाँ से दूसरा ट्रैक जा रहा है। देखो अब जो ये है स्विच लीड, देखो जो tangent tangent to the cross lead के लिए जो डिस्टेंस होता है वो एस एल है। ये देखो यहाँ पर ये स्विच लीड है, और जो यहाँ पर स्विच लीड से फिर कहाँ तक टी एन सी, यहाँ पर थ्योरेटिकल नोज पॉइंट होता है जहाँ पर ये ट्रेन मतलब एंड करता है। एक ट्रेन ऐसे जाता है, एक ट्रेन ऐसे जाता है। इसको इस पॉइंट को जहाँ पर ये एक्चुअली मीट करते हैं उससे पहले जो उसको टी एन सी कहा जाता है। और ये देखो जो कर्व लीड है वो पूरा यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस है वो कर्व लीड कहा जाता है, यानी कि टेंजेंट पॉइंट से लेकर कहाँ तक, यहाँ तक जो हील तक डिस्टेंस लिया जाता है, या इसको हम बोलते हैं कि टी एन सी भी वहाँ तक जो डिस्टेंस है उसको हम करो लीड कहा जाता है। देखो यहाँ से आपको समझ आया होगा कि जो सी एल है वो किसके बराबर है, एस एल प्लस लीड, यानी कि स्विच लीड प्लस लीड। देखो अब यहाँ पर आप देखो, अब ये तो समझ आया C L is equal to S L plus L कैसे आया। अब ये देखना है आपको, देखो C L is equal to L plus S L, ये तो आपको पता चला। लेकिन ये जो ज्योमेट्रिकली फिर ले, लिया जाता है, ये हम मतलब कि ऑब्जर्वेशन के थ्रू नापा गया तो ये टू जी एन के बराबर होता है। जो टू है टू टाइम्स होता है गॉज डिस्टेंस कितना होगा और एन, एन होता है नंबर ऑफ क्रॉसिंग। ये जब ये सब वैल्यू डालते हैं तो वहाँ पर जो आंसर आता है वो ट्वेंटी एट पॉइंट नाइन। और यहाँ पर देख लो आप, अगर एस एल निकालना हो, एस एल होता है बराबर under root of two R naught D, two R naught D, और डी जो लिया जाता है वो ब्रॉड गेज के लिए one thirty three M M to one thirty seven, ये सब देखना है। और आर नॉट कैसे निकालते हैं वो two G N square plus one point five G. चलो इसका आंसर क्या आया, ट्वेंटी एट पॉइंट नाइन, यहाँ पर twenty eight point nine, twenty eight point nine. Next question, two important constituents in composition of steel used in rail are. देखो इसमें क्या क्या है, एक तो कार्बन लिया जाता है, एक मैग्नीज। कार्बन जो है स्ट्रेंथ प्रोवाइड करता है और जो मैग्नीज है ये इलास्टिसिटी प्रोवाइड करता है। ये याद रखना, जो मैग्नीज है ये इलास्टिसिटी प्रोवाइड करता है, इलास्टिसिटी इसी की वजह से आता है। और अगर कार्बन होगा, कार्बन की वजह से स्ट्रेंथ आता है, लेकिन अगर ज़्यादा स्ट्रेंथ होगा तो ये ज़्यादा ब्रिटल भी बन सकता है, ये याद रखना। और इलास्टिसिटी किसकी वजह से, मैग्नीज की वजह से। चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन, जो क्रीप इज जो क्रीप होता है वो लॉन्गिट्यूडनल मूवमेंट ऑफ रेल, अगर ऐसे जॉइंट होता है ये लॉन्गिट्यूडनल मूवमेंट ऑफ रेल्स होता है। देखो अगर रेल ऐसा है तो ये कुछ ऐसे मूव, थोड़ा डिस्टेंस ऐसा मूव करेगा, इसकी लेंथ इंक्रीज होती है, उस उसको कहते हैं हम लॉन्गिट्यूडनल मूवमेंट ऑफ रेल। तो ये किस किस वजह से होता है, इसके बहुत सारे मतलब तीन थ्योरी है, एक ड्रैग थ्योरी है, वेव थ्योरी है कि अगर ऐसे ट्रेन यहाँ पर रुकी हुई है तो पहले ये ऐसा ट्रैक था, तो यहाँ पर इसके ये व्हील्स हैं, ये व्हील्स हैं, जब ये बहुत टाइम तक एक ही जगह पर रुकते हैं, लोड की वजह से इनमें ऐसे डिप्रेशंस आ जाते हैं, तो उसकी वजह से जब ट्रेन मूव करती है उसमें वेव्स जनरेट होती है, तो इसको बोलते हैं वेव थ्योरी। दूसरा होता है in the direction of wheel, जब ट्रेन रुकी होती है फिर वो स्टार्ट होने लगती है, उस वजह से वो फोर्स अपने पीछे डायरेक्शन में लगाती है, मतलब कि डायरेक्शन ऑफ क्रीप हो जाता है, वो पीछे की तरफ अपनी मतलब जो रेल है उसको फोर्स देती है, उसको बोलते हैं हम प्रिकॉशन थ्योरी। ये यहाँ पर जॉइंट्स पर देखो, यहाँ पर ये सब थ्योरी, ड्रैग थ्योरी, ये सब पढ़ लेना कैसे पीछे की तरफ और जॉइंट्स पर कैसे, जब देखो ये यहाँ पर फिश प्लेट के बीच में वहाँ पर थी in the direction of movement जो है ट्रेन को ये फोर्स कर सकते। देखो अगर ये दो ट्रेन है, ये दो रेल हैं, यहाँ पर जब व्हील होता, जो जो व्हील है अगर ये ऐसे मूव मूव कर रहा है तो ये इस रेल को, ये वाले रेल को इस डायरेक्शन में मूव करवाएगा, और ये जो पीछे वाले रेल है इसको इस डायरेक्शन में पीछे बैकवर्ड और इसको फॉरवर्ड मूव, इस वजह से जो है क्रीप ऑफ रेल हो जाता है। देखो ये रिजल्ट्स ऑफ क्रीप की वजह से क्या क्या हो सकता है। क्रीप की वजह से जो इसका जो है sleepers move out of position, वो गॉज डिस्टर्बेंस, जो gauge disturbance one point six seven six broad gauge के लिए वो कम ज़्यादा या कम डिस्टर्ब होगा, वो बराबर नहीं रहेगा। और जॉइंट्स पर और क्रॉसिंग पर जो हमने रखा होता है डिज़ाइन के हिसाब से वो सब नहीं रहता, वो सब डिस्टर्ब होता है और रिफ्लेक्स ऑफ रेल जो है वो पॉसिबल नहीं होता है, इंटरलॉकिंग मैकेनिज्म फेल हो जाता है वहाँ पर। चलो कंपोजिट स्लीपर इंडेक्स क्या होता है? कंपोजिट स्लीपर इंडेक्स देखो, कंपोजिट सी एस आई इसको बोलते हैं, शॉर्ट में भी कहा जाता है सी एस आई। ये होता है S plus ten divide by twenty, और ये जो है ट्वेल्व परसेंट मॉइस्चर कंटेंट पर नापा जाता है। देखो एस प्लस टेन एच, जो एस है ये स्ट्रेंथ इंडेक्स है और एच है ये हार्डनेस इंडेक्स है। तो यहाँ पर देखो आप आंसर क्या आएगा इसका, सी, हार्डनेस और स्ट्रेंथ ये मेजर करता है। टफनेस तो कोई है नहीं, स्ट्रेंथ और हार्डनेस ये याद रखना। और ये जो है मिनिमम सी एस आई ये इंपॉर्टेंट है, आ सकता है इस बार, बहुत चांसेस है आने के। जो जो मैं क्वेश्चन यहाँ पर करा रहा हूँ उसके मतलब कि एक्स्ट्रा वो बहुत चांसेस आने के हैं, इसलिए मैं उनको साथ साथ लेके कर रहा हूँ। देखो इसका सेवन एट थ्री है, इसका जो अगर क्रॉसिंग पर स्लीपर का स्लीपर वो क्रॉस इंडेक्स कितना हो, ये खाली किसके लिए है, ये वुडन स्लीपर के लिए है डिफाइंड। जो क्रॉसिंग स्लीपर, क्रॉसिंग इस पर स्लीपर का जो है C S I composite sleeper index होना चाहिए वो कितना है वन थ्री फाइव टू, और ब्रिज पर कितना वन फोर फाइव फाइव, ये सब याद रखना। और ये one seven one seven eight three है। हाँ? चलो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है।
Number of fish bolts per fish plate, ये हमने ऑलरेडी वहाँ पर पढ़ा था पीछे, फिश प्लेट्स क्या होते हैं, वो कंटिन्यूटी मेंटेन करता है और भी सब कुछ कंट्रैक्शन और एक्सपेंशन अलो करता है, क्योंकि टेम्परेचर वेरिएशन की वजह से कि एक्सपेंशन भी होता है, कंट्रैक्शन। और फिश प्लेट्स को ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना होता है, बकल के चांस होते हैं, ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखना है। क्रश जो हेड होता है वो पढ़ा था हमने। देखो ये फिश प्लेट है, इसके कैसे ये रेल को ज्वाइंट करता है। ये देखो ये दो रेल है यहाँ पर, ये एक रेल है, ये एक रेल है, तो इनको फिश प्लेट से जोड़ा है ताकि कंटिन्यूटी मेंटेन रहे। और यहाँ पर देखो कितने, एक पर दो, एक पर एक रेल से दो कनेक्टेड हैं बोल्ट, एक से दो, तो कितने फिश बोल्ट हैं? चार, एक रेल पर दो, दूसरे रेल पर दो। Next question, a point end crossing total number of sleepers for one in twelve turn out in a broad gauge is. देखो इसमें जो है जब जब कितना होगा, पहले इसको देखो, ये सेवेंटी लिया जाता है, सेवेंटी और एट्टी थ्री, एट्टी थ्री किसके लिए, one in twelve turn out, one in twelve turn out. और ये सिंपल के लिए जब प्रीसेट होगा उसके लिए वन एटी थ्री, और जब ये होगा वन इन एट क्रॉसिंग उसके लिए कितना लिया जाता है, फिफ्टी वन। अगर अगर प्री स्ट्रेस्ड होगा फिर कितना लिया जाता है, फिफ्टी फोर। यहाँ पर ये मैंने थोड़ा इसको एलाबोरेट किया है, ये देखो यहाँ पर ये फिफ्टी वन है वन इन एट के लिए, और फिफ्टी फोर है जब वन इन एट ही होगा, लेकिन कितना है फिफ्टी फोर। और जो स्पीड है मैक्सिमम वो वन इन ट्वेल्व के लिए कितना लिया जाता है, थर्टी किलोमीटर, और वन इन एट के लिए कितना लिया जाता है, फिफ्टीन किलोमीटर। ये याद रखना, मैक्सिमम स्पीड हम कितना ले सकते हैं। देखो यहाँ पर अभी ठीक हुआ, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगली बार वन इन एट से भी आ सकता है, फिफ्टी फोर प्रीसेट के। और ये सब किसके लिए डिफाइन है, ब्रॉड गेज के लिए। मीटर गेज, नैरो गेज वो आप सब देख लेना क्योंकि उससे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। यही इंपॉर्टेंट है कि अगली बार अगर ब्रॉड गेज से नहीं मीटर गेज से पूछा जा सकता है। और वन इन सिक्सटीन इसमें थर्टी किलोमीटर मैक्सिमम स्पीड होता है, जो स्लीपर यूज़ किया जाता है पीएससी में वो वन जीरो वन और वन ट्वेंटी।
Maximum value of through of switch for broad gauge is, इसका जो आंसर आएगा वन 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 फिफ्टीन लिया जाता है और वन सिक्सटी भी लिया जाता है आजकल नए कोड में ये प्रोवाइड किया है ये मॉडिफाइड वर्जन में। और ये थ्रू ऑफ स्विच क्या होता है, अगर ऐसे रेल है, ये स्टॉक रेल है, आपको पता होगा स्टॉक रेल, इसके बीच में डिफरेंस, अगर ये स्टॉक रेल है, यहाँ से एक टांग रेल निकला, ये जो इसके बीच में जो एंगल है है इसको एंगल ऑफ ट्रायंगल बोलते हैं, स्विच एंगल बोलते हैं। और इसमें जो ये डिस्टेंस प्रोवाइड किया जाता है वो थ्रू ऑफ स्विच क्या कहते हैं उसको, और वो वन फिफ्टीन होता है। और देखो ये हील डाइवर्जेंस क्या होता है, हील डाइवर्जेंस होता है कि यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस होता है रनिंग फेसेस, देखो इस रेल के लिए रनिंग फेस ये है, रनिंग फेस ये है इस स्टॉक के लिए, और ये टंग रेल के लिए रनिंग फेस कौन सा है, ये मैं कर रहा हूँ यहाँ पर रनिंग फेस ये होगा और इसके लिए रनिंग फेस, तो इसमें बीच में जो डिस्टेंस होगा उसको बोलते हैं हील डाइवर्जेंस, ये एक्स्ट्रा है। और अगर यहाँ से यहाँ एडजेसेंट, ये वाला डिस्टेंस एडजेसेंट, इसका रनिंग फेस और इसका बा नॉन रनिंग फेस, इसको बोलते हैं फ्लेंज क्लियरेंस, ये फ्लेंज कहते हैं इसको, ये याद रखना है। चलो आज इतना ही, होप आप सबको समझ आया होगा। अगर पीडीएफ चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे, मैं आपको प्रोवाइड करूँगा टेलीग्राम के थ्रू। चलो थैंक यू.